Hello and welcome friends, Teleprime सिखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वडियो है Teleprime की Teleprime में नया क्या है, खास क्या है, ये आपको बताता हूँ, एक shortcut की, जो की बहुत ही कमाल की shortcut की है, उसके बारे में जानेंगे आपको keyboard से क्या press करना है, आपको keyboard से press करना है Alt और G, जैसे ही आप Alt और G प्रेस करते हैं, तो आप List of Report में आ जाते हैं, और यहाँ पर आप क्या क्या कर सकते हैं, आप यहाँ से balance sheet देख सकते हैं, यह आपकी balance sheet हो जाएगी, ठीक है, आप फिर Alt जी प्रेस कीजिए, आप देखि सकते हैं, stock की summary भी देख सकते हैं, laser voucher देख सकते हैं, ठीक है, आपने create की हैं, वो सारी detail भी आपको यहाँ पर देखती है, यहाँ पर बाहर आता हूं है, फिर वापी से alt जी प्रेस करते हैं, और यहाँ पर देख सकते हैं, यह bill payable और bill receivable, दोनों आपको चीज़े दिखाई परती है, ठीक है, यहाँ पर data party की पूरी detail है, यह सारी data party है, ठीक है, और जैसे ही हम alt G press करते हैं, तो फिर आजाएंगे, और यहाँ पर देखिए, यह इस बार payable की बात करते हैं, ठीक है, तो payable में आपको जितनी मिलेंगी, सब तरह editor party मिलेंगी, तो यह देख सकते हैं, य यह देख सकते हैं, यह आप enter press करेंगे, तो आपको यह भी नजर आएगा, कि कितना item purchase किया गया, कब purchase किया गया, और पूरी detail आपको देख जाती है, तो यह फायदा है, alt G press करने का, ठीक है, फिर बाहर आता हूँ, फिर alt G press करते हैं, और भी चीजे नीचे आपको नजर आ र वीडियो पसंद आए, तो आपको शेयर करें, थैंक यूट पर watching this video.